सीएम योगी सत्ता में आने के बाद से ही अपने फैसलों को लेकर चर्चा में रहते हैं। गलती करने पर अपराधियों को सजा देते हैं तो लापरवाही बरतने पर अधिकारियों को फटकार भी लगाते हैं। बता दें कि यूपी में लगातार encounter की खबरें सामने आती रहती हैं। जब से सीएम योगी ने सत्ता संभाली है, तब से ही लगातार एक्शन देखने को मिलता है। अपराधियों पर शिकंजा कसा जा रहा है। योगी पुलिस अपराधियों पर तगड़ा एक्शन ले रही है। कभी बहन बेटियों के साथ हैवानियत करने वालों का encounter हो रहा है तो कभी दबंग बदमाशों पे बुलडोजर चलाया जा रहा है। अपराध और अपराधियों पर नकेल कसी जा रही है और बेगुनाहों को बराबर का इंसाफ दिया जा रहा है। नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV uttar pradesh और मैं हूं आपके साथ राजप्रीत कौर। आज स्पेशल स्टोरी में बात होगी पुलिस से मुठभेड़ और तगड़े एक्शन के बारे में, साथ ही ऐसे ही और मामलों के बारे में भी आपको बताएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पत्नी को गोली मारकर पति फरार, आरोपी ने Sub Inspector पर की फायरिंग, योगी पुलिस ने लिया तगड़ा एक्शन। Uttarakhand के Dehradun में बीते दिनों एक शख्स ने अपनी पत्नी को गोली मारकर घायल कर दिया। जब पुलिस को पता चला कि आरोपी Mussoorie के एक hotel में छुपा हुआ है तो वे भी वहां पहुंचे। इस बीच मुठभेड़ में आरोपी ने Sub Inspector को भी गोली मारकर घायल कर दिया। हालांकि आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। उधर घायल Sub Inspector मिथुन को मैक्स अस्पताल में ले जाया गया, जहां उसका ऑपरेशन किया जा रहा है। अब उनकी हालत खतरे से बाहर है। बता दें, तेरह जनवरी को पुलिस को सूचना मिली थी कि एक महिला थानो रोड के बसाड़ी पुल के पास घायल अवस्था में पड़ी हुई है। सूचना पर तत्काल थाना अध्यक्ष रायपुर के साथ में चौकी प्रभारी माल देवता व पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंचे। घायल महिला को एम्बुलेंस की सहायता से दून अस्पताल पहुंचाया गया। ऑपरेशन कर उसके सिर से गोली निकाली गई। महिला की पहचान नहीं हो पा रही थी, इसलिए पुलिस ने उसकी तस्वीर सोशल मीडिया के जरिए वायरल की, ताकि कोई भी महिला को जानता होगा तो वो पुलिस से संपर्क करेगा। पुलिस का ये कदम रंग लाया। महिला की बहन काव्या ने सोशल मीडिया पर बहन की फोटो देखी तो चौदह जनवरी को वो हरिद्वार से सीधे Dehradun के रायपुर थाना आ पहुंची। उसने महिला की पहचान की, बताया कि घायल महिला उसकी बहन तान्या है। काव्या ने बताया कि साल दो हज़ार बीस में तान्या ने शुभम से शादी की थी, जो कि हरियाणा के सोनीपत का रहने वाला है। विवाह में दोनों परिवार के कुछ ही सदस्य शामिल हुए थे। शादी के बाद तान्या अपने पति के साथ सोनीपत में ही रहने लगी थी। महिला का अपने मायके वालों से कम ही संपर्क होता था। विवाह के बाद चार से पांच बार ही अपने पति व ससुर के साथ वो घर आई थी।
तान्या के अपनी छोटी बहन काव्या से करीब दो महीने पहले फोन पर बात की थी। फिलहाल पुलिस इस जांच में जुटी है कि आखिर शुभम ने तान्या को गोली क्यों मारी। पुलिस ने आरोपी पति शुभम को गिरफ्तार कर लिया है, उससे पूछताछ की जा रही है। वहीं घायल महिला की हालत ठीक होते ही उसकी भी बयान लिया जाएगा। ये ऐसा कोई पहला मामला नहीं है, बल्कि ऐसे कई मामले पहले भी सामने आ चुके हैं। दरअसल कुछ समय पहले ऑपरेशन लंगड़ा के तहत अमरोहा की गजरौला थाना पुलिस की बदमाशों से मुठभेड़ हो गई। बदमाश दिल्ली भागने की फिराक में थे। तिगरी गांव के नजदीक दोनों बदमाश भाई पैदल जा रहे थे, जहां आरोपियों ने पुलिस द्वारा रोकने पर फायरिंग शुरू कर दी। जवाबी फायरिंग में एक बदमाश के पैर में गोली लगने से वो घायल हो गया, जबकि दूसरे को पुलिस ने पीछा कर पकड़ लिया। पुलिस ने घायल बदमाश को सीएचसी में भर्ती करवाया है। दोनों बदमाशों की अमरोहा पुलिस तलाश कर रही थी। बीती शाम दोनों बदमाशों ने एक युवक पर तलवार से हमला कर उसे घायल कर दिया। दरअसल युवक बदमाशों से छेड़छाड़ करने का विरोध कर रहा था। आरोपियों की पहचान सलमान और शाहनवाज फिरोज के रूप में हुई है। पुलिस के अनुसार आरोपियों ने ढींगरा में युवतियों की अश्लील वीडियो बनाकर वायरल करने की धमकी दी थी। छेड़छाड़ का विरोध करने पर किया जानलेवा हमला। इसी बीच आरोपी किसी युवती से छेड़छाड़ कर रहे थे। गांव निवासी नौ सिंह ने छेड़छाड़ करने का विरोध किया तो आरोपियों ने उसकी गर्दन पर तलवार से जानलेवा हमला कर दिया और फरार हो गए। घटना के बाद नौ सिंह को अस्पताल में भर्ती करवाया गया, जहां से उसे हायर सेंटर रेफर किया गया। घटना के बाद हिंदूवादी संगठनों में रोष फैल गया और तमाम हिंदूवादी नेता मौके पर पहुंचे और पुलिस से आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग उठाई। दिल्ली भागने से पहले पुलिस ने पकड़ा। हालांकि इसके बाद पुलिस दोनों बदमाशों की तलाशी में जुट गई। दोनों बदमाश जंगल के रास्ते पैदल पैदल दिल्ली भागने की फिराक में थे। तिगरी गांव में बंधे के पास पुलिस ने दोनों को रुकने का इशारा किया तो आरोपियों ने फायरिंग शुरू कर दी और भागने लगे, जिसके बाद पुलिस ने जवाबी फायरिंग करते हुए एक बदमाश सलमान के पैर में गोली मारकर उसे घायल कर दिया और दोनों बदमाशों को पकड़ लिया। बताते चले कि सर्कल सीओ श्वेता भास्कर ने बताया कि दोनों बदमाश दिल्ली भागने की फिराक में थे। गजरौला इंस्पेक्टर हरीश वर्धन सिंह के नेतृत्व में पुलिस टीम ने दोनों को तिगरी बंधे के पास घेर लिया, जहां आरोपियों ने पुलिस टीम पर फायरिंग की। जवाबी फायरिंग में सलमान के पैर में गोली लग गई, जिसके बाद पुलिस टीम ने दोनों को गिरफ्तार कर लिया। वहीं आरोपियों के पास से एक तमंचा और एक कारतूस बरामद किया गया है। हालांकि उत्तर प्रदेश के बाराबंकी जिले से भी इस तरह का एक मामला सामने आ चुका है। चलिए उसके बारे में भी आपको बताते हैं। दरअसल देर रात मुठभेड़ के बाद बीस हजार रुपए के एक इनामी हिस्ट्री शीटर बदमाश को पुलिस ने दबोचा था। दरअसल इस खतरनाक मुठभेड़ के दौरान पुलिस की गोली बदमाश के पैर में लगी, जिसके बाद पुलिस ने घायल बदमाश को गिरफ्तार करके इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करवाया। जानकारी के मुताबिक पकड़े गए बदमाश के खिलाफ गौकशी, मादक पदार्थ की तस्करी और गैंगस्टर एक्ट के तहत जनपद के कई थानों पर दर्जन भर से ज्यादा केस दर्ज हैं। वहीं पुलिस ने गिरफ्तार बदमाश के कब्जे से एक तमंचा, दो खोखा, एक जिंदा कारतूस और एक मोटरसाइकिल बरामद किया है। योगी आदित्यनाथ की सरकार आने के बाद से ही उत्तर प्रदेश एनकाउंटर्स को लेकर काफी चर्चा में रहा है। योगी सरकार के बीते साढ़े चार साल के कार्यकाल के दौरान यूपी में पुलिस और अधिकारियों के बीच आठ हजार चार सौ बहत्तर मुठभेड़ें हुई हैं, जिनमें तीन हजार तीन सौ दो अपराधी गोली लगने के कारण घायल हुए हैं और उनकी गिरफ्तारी हुई है। यूपी पुलिस की गोली से कई अपराधी लंगड़े भी हो गए हैं। वहीं पुलिस के साथ encounter में एक सौ छियालीस अपराधियों की मौत हो चुकी है। इसी कड़ी में उत्तर प्रदेश के अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक कानून व्यवस्था ADG law and order Prashant Kumar ने ये जानकारियां साझा की हैं। उनके मुताबिक मुठभेड़ में घायल अपराधियों की संख्या कहीं ज्यादा होना इस ओर इशारा करती है कि उन्हें जान से मारना पुलिस का मकसद नहीं होता। ADG law and order Prashant Kumar ने कहा कि यूपी पुलिस का पहला उद्देश्य अपराधी को गिरफ्तार करना होता है, ना कि उसे मारना। खैर, स्पेशल स्टोरी में आज के लिए बस इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।